हेलो स्टूरेंट्स वन्स अगें वेलकम टू पीमार स्मार्ट लेर्निंग और आज मैं आपके लिए क्लाश ट्रेंड ब्रेच कोड़ों त्यानी सित्तु आप बैसक्रम की साइंस एंड टेक्नोलोजी वन की टेस्ट नमबर त्री लेके आए हूँ इसमें आपको सभी आंसर मि जाएंगे पर वीडियो बिना स्किप करके पूरा देखिएगा और फ्रेंट्स अगर आपने मेरे चैनल को अभी जग सब्सक्राइब ने किया तो जलदी सब्सक्राइब कर दिचे और बैल आइकॉन को दबाना ना भूलिए ताकि मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन और करके एक भी क्वेशन नहीं है मतलब आपको सारे क्वेशन सौल करना कंपल सरी है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो तो फॉर्स्ट वेशन आपको यहां पर दिख रहा है सॉल्ड फॉलविंग क्वेशन क्लासिफाइब फॉलविंग एसिट्स इंटु स्ट्र एक विक एसिट्स तो इसका अंसर कुछ इस प्रकार रहेगा कि HCl और HNO3 यह जो है यह है इस्ट्रॉंग एसिट्स और H2C03 और CHCOOH यह है वीक एसिट्स और CHCOOH को एसिटिक भी वोलते हैं जो कि उसका नाम है चलिए आगे देखते आगे सेकेंड यू साइंटिक रिजन व पैसेंजर लेट तो अगर एक बस जा रही है सीटे सीटे और एकदम उसने अचानक राइट टन ले लिया तो पैसेंजर चले जाते हैं लेट साइड को तो ऐसा क्यों होता इसका साइंटिफिक रिजन में ही आपे बताने तो इसका अंसर रहेगा यह वेन बस इस इन मोशन ए पैसेंजर पैसेंजर लेट साइड यह है इस क्वेशन का अंसर अब देखते हैं आगे का क्वेश्चन आगे का क्वेश्चन है 3 कम्प्लीट दो फॉलोविंग बॉक्स तो हमें यहां पे एक डियाग्राम जी कही है बिच में लिकाए डायमड और ऊपर लिकाए ग्लास कटि इसका मतलब हमें डायमड के जो यूजेस है वह हमें यहां पर बताने है तो डायमड का एक यूज हमें पहले से दिया गया है ग्लास कटिंग और जो चार यूजेस बचे होए वह हमें यहां पर लिखने है तो इसके आंसर कुछ इस प्रकार रहेंगे रॉक ड्रिलिंग और् and eye surgery तो चलिए अब दिखते हैं आगे के questions आगे के question में है distinguish between saturated and unsaturated hydrocarbons तो इसका answer कुछ इस प्रकार रहेगा saturated hydrocarbons the hydrocarbons having only single bonds between carbon atoms are called saturated hydrocarbons और इसके example ethane और propane और unsaturated hydrocarbons का आएगा hydrocarbons having at least one multiple bonds are called as unsaturated hydrocarbons और इसके example है ethane और propane तो इसमें ethane और ethane में confuse मत होना दोस्तों इसके spelling ठोड़ी different है पर pronunciation थोड़ा थोड़ा सेम ही आता है इसलिए आप देख लीजे और एकदम देखे ध्यान से लिखें आगे का question है 5 नंबर का complete the following chart तो यहाँ पे हमें दिया गया है substances acid और basic यहाँ पे लिटमस पेपर क्या यह दिया गया है blue और red और दिया गया है methyl orange और फैनल प्लाइन तो इस चार्ट का अंसर कुछ चीज प्रकार आएगा acid के सामने जो मतलब blank column है लिटमस का blue वाला उसमें आएगा red और यहाँ पे red के column में आएगा blue नीचे और methyl के इसमें नीचे आएगा yellow और plane के नीचे आएगा यहाँ पे pink तो अब बढ़ते हैं आगे के question की तरफ आगे का question question number six मतलब six question है identify which rule is understood by observing the following diagram and write the rule in your own words तो इसमें यहाँ पे नीचे आपको diagram दिख रही है यहाँ पे solution of calcium chloride है और solution of sodium sulphate है तो इसको यहाँ पे mix के आगया है और इसका color white हो गया है white तो यहाँ पे white color का chemical form हो आए तो इस यह जो reaction है नीचे diagram में दिए गई इससे कौन सा rule होता है यह हमें अपने word में लिखना है तो इसका answer आएगा यह the law of conservation of matter is understood by also in the given diagram and the rule is the mass of the original matter and the mass of matter newly formed as a result of chemical change are equal तो आगे का question question number two में है first in the following example determine the direction of force and displacement identify positive negative or zero work done by applying the force तो first step pushing a stalled vehicle तो इसका answer आएगा positive work second is tying a stone to one end of earth driving and swinging it round and round by the other end of the string तो इसमें answer आएगा zero work और third is catching a ball thrown by a friend तो इसका answer है negative work आगे बढ़ते स्टुडेंट्स आगे observe the diagram and write the rules used for drawing ray diagrams तो पहले यहां पे एक mirror है पर्स diagram में और एक incident ray आ रही है और वो reflect होके जा रही है और फोकस में से तो इसमें जो रूल बता रहा है हमें वह रूल होगा if an incident ray is parallel to the principle axis then the reflected ray passes to the principle focus और second जो diagram है वहाँ पे एक incident ray आ रही है जो कि focus में से आ रही है और reflect होके जा रही है और वह reflected ray है वह है इस principle axis को parallel तो इसमें आएगा rule 2 if an incident ray passes through the principle focus of the mirror the reflected ray is parallel to the principle axis और यहां पर थर्ड जो diagram है बनी हुई है यहां पर यहां पर आपको mirror और वह ही सब दिखाए गया है पर यहां पर incident ray आ रही है और वह हो आ रही है center of curvature में से और वही से वापस return भी जा रही है तो इसमें rule number 3 आएगा और rule number 3 if an incident ray passes through the center of curvature of the mirror the reflected ray traces the same path back अब आते हैं थर्ड कुशन पर थर्ड है चूज दो करेक वर्ड फ्रम दो ब्लैकेट और फिल इन दो ब्लैक्स गिवन इन पारग्राफ तो मैं आपको यहां पर पारग्राफ रिट करके बता आदा हूँ दिस लिमित आप यहरिंग अप दी यूमन यहर आर ब्लैक्ट टुटी तॉजन हर्ट्स ऩै यह ज Adm STEP刘 हो कंनल हो नहcribe किर फश्वनत on Jeanne इस लिए को चाल ब्लैक्सओ घा सनल में यहां सम्झास्टोराष वर्यॐहां ब्लैक हैं शल में रस लाड़ाजet व्लैक्टोर। यहां ब्लैक्टोर। आम इन पर चापवेश आर बलैक्सओूर। is called blank sound the sound produced by a pendulum called the sound generated by the vibration of earth's crust just before an earthquake are the example of sounds sounds wave with frequency greater than 20 kilohertz are called as blank so iska answer kuch isprakar hai ga the limit of hearing of human ear are 20 hertz to 20 20 000 hertz that is the human ear can hear sounds of frequency in this range these sounds are called audible sounds our ear cannot hear sounds of frequencies lower than 20 hertz and higher than 20 000 hertz that is 20 kilohertz sound with a frequency smaller than 20 hertz is called as infrasound the sound produced by a pendulum and the sound generated by the vibration of the earth's crust just before an earthquake are example of such sounds sound waves with frequency greater than 20 kilohertz are called as ultra sounds again fourth observe the picture given below and answer the questions so here we have a picture given here we have a stripe here we have numbers and it has colors so this is ph meter and what is the name of stripe in the picture and what is it used for the given picture is of measurement of ph universal indicator and ph meter it is used for identification of nature of substance yeah first cancer second how is it determined whether the substance is acidic basic or neutral to this cancer if the ph value of substance is less than seven then it is acidic if ph is greater than seven then it is basic and if ph is seven then that substance is neutral or third what is the ph value of of neutral salts so obviously neutral salts so obviously neutral salts is 7 so this cancer appears seven indicates a neutral salt so students if you like this video please like this video and subscribe to please support me that 1000 striping for the more 1,000 subscribers will make more deaths and then you will make themと思います so you will make them so you will do using the attack given below and time च लेहां पर हम J s maresh intrigued Gą से दो रहे हैं एक Convex Mira से टकरा sharing on camera К बीच में से एक आइपीस में से पास हो रही है तो इसको हमें बताना है कि कौन सा टेलिस्कोप डिखाया गया है तो इस टेलिस्कोप का न आम है कैसे Pinent telescope और में मित्वाइब्ड इस डायागराम को लेवल भी लेवल में lambda में पार्ट्स ऑफ डशुप तो लेबल कुछ इस प्रकार आएंगे इसके में आगे देखते है इस आपसेफ्स टो यह digo b दिखाए गया है तो यहां पर इस कहा है कि लिखक्र लिखा है लाइक्री पोच्छे गये है तो यहां पर रिखा गया है through the wire so it can answer what direction of flow of electrons through the wire is from conductor b to conductor a for last c have when will the electrons flow through wire stop flow of electrons will continue until the two conductors a and b have the same potential that is until their potential difference becomes zero only then will the flow of electrons stop to students here the test is finished and how do you feel like this video in the comment section and if you like this video please like this video and subscribe to make sure to make sure